Hello and welcome everyone. तो यहाँ पर हम इस वीडियो में बात करेंगे BSc nursing, BSc paramedical and BSc technology course के बारे में। सेशन 2021 में जो यहाँ पर UT Jammu and Kashmir and UT Ladakh में जो सीट्स हैं BSc nursing, paramedical and technology course में, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे सेशन 2020 की, तो 2020 में यहाँ पर JKBOPEE ने, that JKBOPEE ने यहाँ पर एग्ज़ाम कंडक्ट किया for admission to BSc nursing, BSc paramedical and BSc technology courses. और अगर हम 2019 की बात करें तो 19 में बोपी ने यहाँ पर, या उससे पहले 18, 17 या 16 में बोपी इसका एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं करता था। जो हमारी सिक्किम में BSc nursing की सीट्स होती थी वो अलग से एग्ज़ाम कंडक्ट करते थे, या बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी में या कश्मीर यूनिवर्सिटी में जो BSc nursing की सीट्स होती थी, या जो डिफरेंट कॉलेज में BSc nursing की सीट्स होती थी वो अपने तरीके से उसका एग्ज़ाम करते थे और जो प्रोसीजर रहता था। लेकिन 2020 में यहाँ पर बोपी ने एक ही एग्ज़ाम खाली कंडक्ट किया और जो सीट्स थी यूटी जम्मू एंड कश्मीर में government and private seats BSc nursing, paramedical and technology course के लिए, तो उसका एग्ज़ाम यहाँ पर 2020 में बोपी ने किया और उसकी सीट्स भी फिल हुई, काउंसलिंग भी फिल हो गई। तो यहाँ पर अब 2020 में वैसा ही होने वाला था कि बोपी ही एग्ज़ाम कंडक्ट करेगा। जो तमाम कॉलेजेस हैं यूटी जम्मू एंड कश्मीर में, वेदर it be private और गवर्नमेंट, तो उसकी सीट्स फिल होने वाली थी। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अब जो आप NEET का एग्ज़ाम होता है ओवरऑल इंडिया जो आपका एग्ज़ाम होता है national eligibility entrance cum test, जो यहाँ पर एक ही दिन होता है, पेन पेपर मोड है, ऑफलाइन एग्ज़ाम है, एक ही दिन है और जिसकी डेट फर्स्ट अगस्त है, जो यहाँ पर एमबीबीएस और बीडीएस की सीट्स के लिए आप देते हो और आयुष की सीट्स के लिए, तो उसी के मेरिट के बुनियाद पे आपको यहाँ पर BSc nursing, BSc paramedical and BSc technology course की सीट्स मिलेंगी। और यहाँ पर ये ओवरऑल इंडिया यहाँ पर अप्लाई होगा, क्योंकि यहाँ पर जो कोविड नाइन्टीन भी चल रहा है, इसी वजह से अब दो तीन चार एग्ज़ाम ये नहीं करवाने चाहते हैं। तो यहाँ पर एक खाली एक एग्ज़ाम कंडक्ट करेंगे, NEET का एग्ज़ाम, जिस पे यहाँ पर एमबीबीएस की सीट्स हो, बीडीएस की सीट्स हो, आयुष की सीट्स है, जिसमें BUMS, BMS and BPT seats आती हैं, BSc nursing, BSc paramedical, BSc technology की सीट्स होती हैं। यहाँ पर जो एम्स के कॉलेजेस हैं उसकी सीट्स हैं, जिपमर के जो कॉलेज हैं उसकी सीट्स हैं। खाली आपको एक एग्ज़ाम देना है NEET, that is national eligibility entrance cum test, और उसी के मेरिट पे आपको पहले यहाँ पर एम्स मिलेगा, जिपमर मिलेगा, फिर जी एम सीज आपको मिलेंगे एम बी बी एस और बी डी एस में, फिर आयुष कोर्सेज की। तो BSc nursing के जो यहाँ पर सीट्स हैं जम्मू एंड कश्मीर में, तो वो यहाँ पर NEET के मेरिट बेसिस पे आपको मिलेंगे। तो यहाँ पर एग्ज़ाम तो एक ही होगा, ऑल ओवर इंडिया होगा, एक ही दिन होगा, फर्स्ट अगस्त को होगा। तो पेन पेपर मोड होने वाला है। फिर जो काउंसलिंग है अलग अलग स्टेट्स की यहाँ पर अलग अलग जो बोर्ड्स होते हैं वो काउंसलिंग करते हैं। जैसे union territory Jammu and Kashmir and union territory Ladakh की काउंसलिंग जो होती है वो यहाँ पर बोपी ऑफिस कंडक्ट करता है, बोपी श्रीनगर, बोपी जम्मू। तो यहाँ पर जो काउंसलिंग है, जो कट ऑफ है वो स्टेट का अलग जाएगा, उसको यहाँ पर नेशनल से कुछ यहाँ पर लेना देना नहीं है, वो यहाँ पर स्टेट को अलग जाता है cut off for NEET means M B B S and B D S as well as for B S C nursing paramedical and technology courses. तो ये मेरे ख्याल से अच्छा ही हुआ, आपको खाली एक एग्ज़ाम देना है। मैं आपको पहले भी बोल रहा था कि आप neet पे यहाँ पर फोकस कीजिए, तो अगर उसमें नहीं होता है फिर इसमें आप ट्राई कीजिए। तो यहाँ पर अब आप एक खाली एक एग्ज़ाम देना है, एक एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना है, सबमिट करना है। अब आपको एक ही फ़ी आपको यहाँ पर सबमिट करनी होगी, खाली एग्ज़ाम फॉर्म जो neet का है उसी की फ़ी आपको खाली सबमिट करनी होगी, वो अराउंड फिफ्टीन हंड्रेड होगी। तो BSc nursing के भी around one thousand to fifteen one hundred and sorry fifteen hundred होती थी, लेकिन अब वो यहाँ पर नहीं होगा, तो एक ही एग्ज़ाम होगा। तो यहाँ पर अब आप प्रिपरेशन अपनी जारी रखिए और फर्स्ट अगस्त आपका एग्ज़ाम है, तो उसके बाद एम बी बी एस और बी डी एस की काउंसलिंग होगी, आयुष की काउंसलिंग होगी, BSc nursing की काउंसलिंग होगी, सेपरेट काउंसलिंग होगी जिसमें आप एडमिशन लेना चाहोगे। और जब यहाँ पर जब neet के फॉर्म्स निकलेंगे तो मैं आपके सामने ज़रूर वो शेयर करूँगा। इन्होंने पहले टेंटेटिव डेट भी रखा था BSc nursing exam forms के, वो भी नहीं निकले, लेकिन अब इन्होंने ये काम किया है कि खा जो बच्चों को neet जब देना ही है तो उसी के बुनियाद पे हम BSc nursing के सीट्स भी फिल करेंगे। अच्छा ही हुआ, एक ही एग्ज़ाम देना है, एक ही एग्ज़ामिनेशन फ़ी भी भरनी होगी। तो आप प्रिपरेशन जारी रखिए। सिलेबस आपको पता है, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायो है अलेवंथ एंड ट्वेल्थ की। तो यहाँ पर ये भी अच्छा हुआ, यहाँ पर neet में बायोलॉजी सीधे टेक्स्ट बुक जो आपकी एन सी आर टी है अलेवंथ ट्वेल्थ की, उसी में नाइन्टी क्वेश्चन आते हैं। और जो यहाँ पर केमिस्ट्री हैं उसके फोर्टी फाइव क्वेश्चंस आते हैं, वो भी मेजॉरिटी एन सी आर टी से होती हैं। और फिजिक्स की थोड़े बहुत एन सी आर टी और थोड़े बहुत यहाँ पर जो न्यूमेरिकल्स होते हैं वो बाहर से आते हैं, तो उसके भी यहाँ पर फोर्टी फाइव क्वेश्चंस होते हैं। फिजिक्स के फोर्टी फाइव क्वेश्चंस, बायोलॉजी के forty five questions and sorry biology के नाइन्टी क्वेश्चंस एंड केमिस्ट्री के फोर्टी फाइव, केमिस्ट्री के फोर्टी फाइव, फिजिक्स के फोर्टी फाइव एंड बायोलॉजी के नाइन्टी। तो वन एटी क्वेश्चंस हैं और एक क्वेश्चन के चार मार्क्स होते हैं, तो टोटल सेवन ट्वेंटी आपके मार्क्स होते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और ज़रूर कीजिए।